हे एवरीवन मैं शालिनी आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे। तो शुरुआत से डांस सिखाने की जो सीरीज़ है उसका ये पंद्रवा भाग है। ये सीरीज़ मैंने उन लोगों के लिए चलाई है जिनको बिल्कुल भी डांस नहीं आता। अगर आपको डांस करने का शौक है और आपको नहीं आता है और आप सीखना चाहते हैं तो आप शुरू से जाके मेरी ये सीरीज़ ज़रूर देखिए।
आता है।
इस सीरीज़ की प्लेलिस्ट इस वीडियो के एंड में मिल जाएगी जहां आपको एक साथ सारी वीडियोस मिल जाएंगे आपको ढूंढने की ज़रूरत नहीं आप उन वीडियोस को देखिए और प्रैक्टिस करते रहिए आप डांस करना ज़रूर सीख जाएंगे।
पड़ेगी।
पिछली दो तीन भाग में मैं आपको कमर ही चलाना सिखा रही हूँ तो आज भी एक नया तरीके से कमर कैसे चलाएंगे वो सिखा रही हूँ आपको।
तो चलिए
शुरू करते हैं कि आप अपने कमर को कैसे लहरा के निकाल सकते हैं। ओके, इससे पहले मैंने जिस सॉन्ग में डांस सिखाया था लहरा के बल खा के, तो इस कमर का उसमें यूज हुआ है, तो मुझे लगा कि ये सिखानी चाहिए। तो चलिए आप भी मेरे साथ शुरू हो जाइए। आप मेरी वीडियो देख रहे हैं, जितनी देर मेरी वीडियो देखते हैं उतनी देर आप डांस कर सकते हैं। तो चलिए कम से कम दस मिनट तो अपने लिए निकाल ही लीजिए। फिलहाल मेरे साथ ही करिए। अगर आप अभी बिजी हैं तो मेरी वीडियो बाद में देखिए, नहीं तो अभी शुरू हो जाइए मेरे साथ। कमर ये होने वाली है।
चलिए।
अब ये कमर कैसे निकालिए, अभी इसमें जैसे कोई भी स्टेप है, ये आपको ये स्टेप करना है, ओके, ये तो आप ये कमर कैसे निकाल सकते हैं। आप कमर पकड़िए नॉर्मली, अपना पंजा उठाइए, देखिए साइड से करके दिखाती हूँ। पंजा उठाइए और घुटना थोड़ा सा बैंड, आपको पंजे के सहारे करना है, ये नहीं कि आप टो में उठाएं। टो में उठाएंगे तो ज्यादा ऊंची उठेगी। सिर्फ पंजे के सहारे जितनी आपकी एड़ी उठती है उतनी उठाइए। पंजे के सहारे एड़ी उठानी है, घुटना आपका देखिए बैंड हो जाएगा नेचुरली। अगर आपका पैर सीधा है, आपने उठाया तो आपका ये घुटना ऑलरेडी आगे आ चुका है। क्या करेंगे आप, थोड़ा सा इसको तिरछा करेंगे पहले। सबसे पहले हमारा देखिए बेस हमारा लेफ्ट पैर है। अगर हम इस पैर से कुछ भी करना चाहे तो यही हमें ताकत दे रहा है, तो इसको आप बिल्कुल जाम रखेंगे, ओके। और राइट वाले से आपका पैर ऐसे उठा है देखिए। इसके बाद आपने इसको थोड़ा तिरछा करना है लेफ्ट साइड से, फिर राइट को घुमाना है। ये पहले तो सिर्फ आप पैर निकालिए, ऐसे घुमाइए, इसकी प्रैक्टिस करिए, करिए, देखिए मत करिए। यस, देखिए ये आपका वर्कआउट भी हो गया। आपका पैर आराम से, जो जाम हुए रहते हैं ना पैर, कई लोगों के पैर ही नहीं चलते हैं, तो पहले आप ये करिए, कमर तो अभी निकल ही जाएगी ये। और अगर आप लेफ्ट ही हैं, आपकी राइट नहीं लेफ्ट कमर चलती है, वैसे तो आपके दोनों कमर चल जाएगी अगर प्रैक्टिस करेंगे तो, तो आप लेफ्ट उठाइए और लेफ्ट की तरफ को करिए, प्रैक्टिस करिए। मोस्टली सबकी राइट ही चलती है, बट होते हैं कई लोग लेफ्ट ही, तो उनकी लेफ्ट कमर चलानी है तो सेम वही चीज़ हम यहाँ भी रिपीट करेंगे। अब हम जब राइट कर रहे थे तो हम लेफ्ट की तरफ को झुका रहे थे पैर, अगर लेफ्ट करेंगे तो राइट की तरफ को झुकाएंगे, फिर आगे को ले जाके उसको ऐसे रोल करेंगे, घुमाएंगे, ओके। फिर आप अपने हिप को ऊपर करके फिर नीचे करिए। ये खुद से नहीं निकलेगी, निकालनी पड़ेगी। डांस खुद से नहीं होगा, करना पड़ता है, इसीलिए प्रैक्टिस जरूरी है, ओके। ये आपने पैर तो चला लिया, अब आप इस कमर को कैसे निकालेंगे, ये अब हम कर, अगर हम सीख जाएंगे ना, हम इसमें चल भी लेंगे। ये ये ये। ओके? आपका भी ये पैर ही है जो आपको इस पैर को ताकत दे रहा है। ओके? तो इस पैर को बिल्कुल तैयार रखिए कि इससे कहने के लिए कि तुझे करना है डांस। ओके? ये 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 भी हिल रहा है धीरे धीरे अगर हम चलने वाला स्टेप करते हैं तो। अभी आप सिर्फ़ खड़े खड़े ही सीखिए। ये कमर में हाथ रखिए, ये निकालिए। ओके? जब आपने, मैंने शरारा शरारा वाला सॉन्ग करा था तो उसमें एक स्टेप था इस टाइप का। ये देखिए तो इसमें चली थी वाली कमर। ओके? ये आपको उठा के घुमा के पैर नीचे रख लेना है, उठा के नीचे। ये ये देखिए, अगर आप काउंट करके करना चाहते हैं तो वन टू, बस आप काउंटिंग के साथ करते रहिए, दस बार कर लीजिए, पंद्रह बार अपने हिसाब से कर लीजिए। इसमें ऐसे कोई वन टू वाला खेल नहीं है, एक ही कमर चल रही है। ओके? ये इसमें बस पैर को आपका ध्यान रखना है कि पैर कैसे उठाने हैं, घुटने कैसे निकालने हैं, उसी से ये निकलेगा। अब देखिए ना, कमर तो चल रही है, कमर के साथ साथ हमारा डांस सिर्फ़ एक चीज से नहीं होता है, फुल बॉडी से होता है। अभी तो मैं आपको सिर्फ़ कमर चलाना बता रही हूँ, बट कमर के साथ मेरे कंधे नेचुरली चल रहे हैं, पैर तो चल ही रहे हैं। ये देखिए, ये तो ये सब चीज में बॉडी लैंग्वेज, बॉडी कैसे यूज करनी है, कहाँ पर कौन सा डांस कैसे यूज करना है, वो सब मैं आपको धीरे धीरे बताऊँगी। तो इस सीरीज में मेरे साथ जुड़े रहिए, जिसको भी डांस सीखना है, बेसिक से सीखना है, बिगिनर्स है, तो इस सीरीज के साथ मेरे चलते रहिए मेरे साथ। अपोजिट साइड जो भी करेंगे आप, लेफ्ट से करें या राइट से, उसकी जो अपोजिट साइड है उसका पूरा यूज है, तो उसको बिल्कुल आप ऐसे रखिए कि वो पकड़ बनाए रखिए अपनी राइट साइड की, ओके, अपने अपोजिट साइड की, ये ओके। तो इस कमर को आप प्रैक्टिस करते रहिए, आप डेफिनेटली सीख जाएँगे। प्रैक्टिस ज़रूरी है, देखिए प्रैक्टिस जब तक नहीं करेंगे तब तक नहीं। ये देखिए पैर घुमाते हुए निकालिए, ये ये आराम से आप कर लेंगे। लेफ्ट साइड का मेरा थोड़ा नहीं चलता है, बट चला सकते हैं अगर आप चलाना चाहें तो, मेरा भी राइट ही चलता है। ठीक है, तो मैं अपनी वीडियो यहीं पर एंड करती हूँ। आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और आप कमेंट ज़रूर करिए अगर आप डांस सीख रहे हैं, और बताइए मुझे कि आप डांस सीख रहे हैं, ताकि मैं भी तो देखूँ कि कितने लोग मुझसे डांस सीख रहे हैं। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट Dance Class में, तब तक के लिए बाय।